हेलो फ्रेंड्स, आप लोग का स्वागत है मेरे आज के वीडियो में और मेरे चैनल पर भी। तो फ्रेंड्स, हम लोग क्वेश्चन नंबर 69 क्वेश्चन नंबर पर आ गए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये क्वेश्चन कौन सा है, 69 क्वेश्चन है, ठीक है फ्रेंड्स। तो 69 नाइन क्वेश्चन हम लोग आज सॉल्व करते हैं। तो आइए पहले, जैसा कि हम लोग जब भी आते हैं तो क्वेश्चन को एक बार रीड करते हैं, समझते हैं, उसके बाद सॉल्व करते हैं। तो यहाँ भी हम लोग पहले रीड कर लेते हैं। द एमीटर लेबल्ड ए, यहाँ पर जो आप एमीटर ए देख रहे हैं, ठीक है, इन फिगर 3.34 में उसका रीडिंग दिया हुआ है कितना, 35 मिली एम्पियर। मतलब इसका जो रीडिंग है एमीटर का, वो वैल्यू आपको दिया हुआ है 35 मिली एम्पियर, ठीक है फ्रेंड्स। इज और 35 मिली एम्पियर दिया हुआ है, is 2.2 kilo ohm resistor shorted. बोल रहा है कि ये जो 35 मिली एम्पियर एमीटर का जो रीडिंग है ना फ्रेंड्स, ये किस आधार पे दिया गया है, जब हमारा 2.2 किलो ओम का जो ये रेजिस्टेंस देख रहे हैं, इसको जब क्या किया गया है, शॉर्टेड किया गया है, क्या किया गया है, शॉर्टेड किया गया है, तब आप ये एमीटर का रीडिंग देख रहे हो three thirty thirty five milli ampere, ठीक है फ्रेंड्स। तो यही आपको क्या करना है, एज्यूमिंग एमीटर है जो निग्लिजिबल रेजिस्टेंस, और इसमें क्या है, एमीटर का रेजिस्टेंस आपको नहीं मानना है, मतलब निग्लिजिबल जीरो मान के सॉल्व करना है सर्किट में, मतलब इसका कोई अपना कोई रेजिस्टेंस नहीं है। तो आपको बस यही चेक करना है कि ये 35 मिली एम्पियर जो आया है, 35 मिली एम्पियर जो एमीटर का रीडिंग है, ये क्या 2.2 मिली एम्पियर को शॉर्ट करने पे इतना देता है? अगर देगा तो बस आपको ऑप्शन में यस नो कर देना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं आगे डायग्राम में। तो देखिए फ्रेंड, जैसा कि मैंने यहाँ लिखा है कि आपको दिया हुआ है एमीटर, आपका एमीटर रीडिंग दिया हुआ है 35 मिली एम्पियर, हम स्टार्टिंग में भी समझे, और आपको 2.2 किलो ओम रेजिस्टर्स को शॉर्ट करके आपको ये वैल्यू आना चाहिए 35 मिली एम्पियर। तो हम समझ जाएंगे कि 2.2 किलो ओम जो है वो क्या है, सर्किट में शॉर्ट करने के बाद आया है 35 मिली एम्पियर, ठीक है। तो, तो जब हम 2.2 किलो ओम रेजिस्टेंस को यहाँ पर देखिए शॉर्ट कर दिए, यहाँ पर क्या किया, उस रेजिस्टेंस को यहाँ पर शॉर्ट कर दिए, ठीक है। तो शॉर्ट करने के बाद हमारा हमारा सर्किट कुछ ये हमारा सर्किट बचा, ठीक है। तो ये सर्किट में अब हमारा क्या है, हमको इतना सर्किट से अब एमीटर का रीडिंग अगर हम निकाल लेते हैं 3 पॉइंट मिली एम्पियर अगर निकाल ले इतना, तो हमारा ये सर्किट मान जाएंगे कि तब यहाँ पर ये क्या है 2.2 किलो ओम जो रेजिस्टेंस उसको शॉर्ट करने के बाद आया है ये वैल्यू 35 मिली एम्पियर एमीटर का रीडिंग। तो चलिए इसको सॉल्व करने के लिए क्या है फ्रेंड, यहाँ पर आप देखो तो ये करंट सोर्स है और उसके पैरेलल में एक वन किलो ओम का रेजिस्टेंस है। तो इसको पहले क्या करेंगे, करंट सोर्स को, ये करंट सोर्स को चेंज कर लेंगे क्या, वोल्टेज सोर्स में। तो चेंज कर लेते हैं। तो आइए हम क्या कर लें, यहाँ सोर्स कन्वर्सन लगेगा, सोर्स कन्वर्जन, यहाँ पर सोर्स कन्वर्जन थोड़ा लगेगा। तो हम तो I S equal to V S by R जानते हैं, तो वी एस हमको निकालना है, तो I S गुना में आर, तो I S कितना है फ्रेंड्स हमारा, तो I S है दस मिली एम्पियर गुना में आर कितना हो जाएगा वन किलो ओम, किलो और मिली कट जाएगा तो वी एस बचेगा टेन, टेन वोल्ट्स बचेगा, क्योंकि ऐसा यूनिट क्या होता है वोल्टेज का, सोर्स वोल्टेज का वोल्ट्स, तो टेन वोल्ट्स बच गया फ्रेंड्स। तो हमारा क्या आया, टेन वोल्ट्स आ गया। तो देखिए हमारा सर्किट अब फाइनल सर्किट में यही आप निकाले हो तो वी एस जो है आपका टेन वोल्ट आ गया है, ठीक है फ्रेंड्स। और हमारा जो ये वन किलो ओम है वो वोल्टेज सोर्स के साथ कैसा हो गया, सीरीज में, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमारा अब ये फाइनल सर्किट हो गया। अब इसी सर्किट का यूज करके हमको क्या करना है कि अगर हम करंट निकाल लें, सर्किट करंट, हम मान लेते हैं कि I इक्वल टू हमारा क्या है, I इक्वल टू हम मान लेते हैं कि, सॉरी स्पेलिंग थोड़ा, I इक्वल टू मान लेते हैं सर्किट करंट, ठीक है। अगर हम आई, आई निकाल लें इसका डाटा और इस डाटा को सॉल्व करके, तो यही करंट तो हमारा क्या होगा, एम्पियर में फ्लो होगा, होगा। तो जो एम्पियर में फ्लो होगा, बस अगर आ जाता है करंट का मान 35 मिली एम्पियर सॉल्व करने के बाद इस डाटा, इस डाटा और इस डाटा को, तो हम समझ जाएंगे कि इसका मतलब ये क्या गया था, इस रेजिस्टेंस को शॉर्ट किया गया था। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं फ्रेंड्स कि हमारा जो वोल्टेज सोर्स है, दो वोल्टेज सोर्स है, तो एक कितना है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखो फिगर में हम चलते हैं फ्रेंड्स थोड़ा। तो ये देखो वोल्टेज सोर्स क्या है, ये 10 वोल्ट है, प्लस माइनस प्लस से जा रहा है तो प्लस लिए 10 वोल्ट, और यहाँ भी एक वोल्ट है जो करंट घुसेगा माइनस से निकलेगा प्लस से, तो प्लस कितना हो जाएगा 25। तो टोटल वोल्टेज क्या आ जाएगा, टोटल वोल्टेज हमारे पास आ जाएगा 35 आ जाएगा फ्रेंड्स, 35 वोल्ट आ जाएगा, क्योंकि दोनों वोल्टेज क्या है सेम डायरेक्शन में है तो जुड़ जाएगा। ये आ गया 35 वोल्ट।
और हमारा रेजिस्टेंस दिया हुआ है आर मान लेते हैं, तो आर हमको दिया हुआ है, टोटल सर्किट रेजिस्टेंस आपको दिया हुआ है कितना, वन किलो ओम, यही दिया हुआ है ना फ्रेंड्स, हाँ यही दिया हुआ है। तो बस इसी से तो हम जानते हैं कि वी नो दैट, हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं कि I equal to V by R. तो आई हमारा क्या है फ्रेंड्स, आई याद करो, आई तो निकालना ही है, और जो एमीटर करंट भी बोल सकते हो, ठीक है। तो आई निकालना है, V आ गया है पैंतीस और आर हमारे पास है वन किलो ओम, जो पैंतीस मिली एम्पियर हो जाएगा फ्रेंड्स, हो जाएगा ना, इतना तो आप समझते हो कैसे होगा। तो I equal to three five इतना ओम, इसी को क्या किए three five into ten to power three हो गया इतना एम्पियर, तो इसी को भेज दिए तो आई ए इक्वल टू क्या हो गया three five into ten to power minus three ampere, और यही I A, I A equal to हो गया थ्री फाइव मिली एम्पियर, ठीक है फ्रेंड्स। बस यही हमारा क्या हो गया आंसर हो गया, और यही एमीटर करंट भी है, तो बस एमीटर में तो यही करंट बहेगा, तो पैंतीस मिली एम्पियर आ गया। इसका कहने का मतलब है कि रेजिस्टेंस को जो है शॉर्ट किया गया था, तो हम ऑप्शन में टिक लगा लेंगे। ऑप्शन में मेरा क्या हो जाएगा टिक। आपसे पूछ रहा है क्या रेजिस्टेंस को शॉर्ट किया गया था, तो पूछ रहा था ये रेजिस्टेंस को क्या शॉर्ट करने पे इतना एमीटर का करंट आ रहा है, तो यस आ रहा है, तो हम हमारा ऑप्शन टू हो जाएगा, ऑप्शन, ऑप्शन यस वाला हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। तो आपको समझ में आया होगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हेलो फ्रेंड्स, तो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी पर आ गए हैं फ्रेंड्स। तो क्वेश्चन नंबर ये है हमारा क्या सेवेंटी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको पढ़ते हैं और समझते हैं। तो बोल रहा है इन फिगर थ्री पॉइंट फोर जीरो, फिगर कौन सा लेना है, थ्री पॉइंट फोर जीरो फिगर लेना है। जैसा कि आप सर्किट आ, आगे पेज में आपको दिखाऊंगा आगे स्लाइड में। तो what should be the ammeter reading if, तो आपको क्या पूछ रहा है एमीटर रीडिंग, मतलब आपको एमीटर का रीडिंग बताना है एम्पियर में, ठीक है फ्रेंड्स। तो एमीटर का रीडिंग बताना है if 2.2 kilo ohm resistor is not circuited, 2.2 kilo ohm resistor is not circuited. इस बार क्या है फ्रेंड्स कि सेम 69 वाला ही क्वेश्चन है, उसी का यहाँ पर फिगर 3.40 वाला फिगर है। इसमें इस बार क्या है कि 2.2 जो किलो ओम रेजिस्टर्स था इसको इस बार शॉर्ट सर्किट नहीं करना है, तब आपको उस आधार पे एम एमीटर का रीडिंग बताना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए देख लेते हैं। तो हमारा फिगर ये था, ठीक है फ्रेंड्स, हमारा फिगर क्या था, ये था। तो इसी फिगर में आप फ्रेंड्स आपको बताना है। तो देखिए फिगर ये था, तो इस बार ये जो है ना 2.2 किलो ओम, इसको हम क्या करें, शॉर्ट सर्किट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इस बार ये शॉर्ट सर्किट नहीं है और आपको क्या बताना है, एमीटर का करंट, मतलब आपको सर्किट में करंट का वैल्यू निकालना होगा। तो यही हमारा एमीटर करंट भी हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 10 मिली एम्पियर और 1 किलो ओम जो है क्या है, ये एक आपका इंडिपेंडेंट सोर्स है, ठीक है। तो इसको कन्वर्ट करना होगा किसमें, वोल्टेज सोर्स में, तब हमारा सर्किट और इजी हो जाएगा। तो इसको पहले हम कन्वर्ट कर लेते हैं। हम लिखे हैं कि यहाँ पर सोर्स कन्वर्सन लगेगा, तो हम सोर्स कन्वर्सन लगा सकते हैं कि I S equal to V S by R. तो वी एस हमको निकालना है, तो I S गुना में आर, और I S का मान कितना है फ्रेंड्स, I S का मान है 10 मिली एम्पियर गुना में आर, आर कितना है 1 किलो ओम, किलो से मिली कट जाएगा, तो वी एस क्या बचेगा फ्रेंड्स, वी एस बचेगा 10 वोल्ट्स। तो हमारा वी एस आ गया सोर्स कन्वर्सन करने के बाद। तो हमारा एक और आप देखिए सर्किट हमारा बनेगा, यही आ जाएगा 10 वोल्ट, ये हो जाएगा हमारा वी एस, ठीक है। और इसके पैरेलल में एक रेजिस्टेंस लग जाएगा 1 किलो सोर्स कन्वर्सन करने के बाद। तो देखिए ये करंट अगर इसमें फ्लो होगा, मान लेते हैं ये करंट, ये सब करंट फ्लो होगा यहाँ तक, तो आई ए मान लेते हैं एमीटर करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ये पूरा सर्किट अब सीरीज में है। तो यहाँ से आई ए जाएगा तो माइनस से इंटर करेगा, प्लस से निकलेगा, और ये भी माइनस से इंटर करेगा और प्लस से निकलेगा। तो आप देख सकते हो कि सर्किट में दो वोल्टेज सोर्स है, एक ये है और एक ये है, तो दोनों एक ही डायरेक्शन में है। तो वी टी क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, 10 प्लस 25, तो जो हो जाएगा हमारा 35 वोल्ट्स, ठीक है। टोटल वोल्टेज आ गया सर्किट का। एक दो सर्किट दो वोल्टेज सोर्स है, उसको एक में कन्वर्ट कर लिए, दोनों का डायरेक्शन सेम है, करंट फ्लो, इसलिए एडअप हो गया। और यहाँ पर फिर देखो तो आप रेजिस्टेंस देखो, ये एक रेजिस्टेंस है और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस, और दोनों किस में है फ्रेंड्स, सीरीज में है। तो इसका भी एक निकाल लेते हैं रेजिस्टेंस, टोटल रेजिस्टेंस मान लेते हैं आर टी निकाल लेते हैं, तो सीरीज में है फ्रेंड्स, तो सीरीज में है तो क्या है 2.2 किलो ओम, सीरीज में प्लस हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा 1 किलो ओम का, तो आर टी बराबर क्या आ जाएगा 3.2 किलो ओम। अगर हमको वी टी और आर टी पता है पूरा सर्किट में, तो हमारा एक सर्किट आप चाहोगे तो बना सकते हो। तुरंत रफ मैं बना लेता हूँ।
तो ये आपका बन गया, ये प्लस ये माइनस, और यहाँ पर हम निकालना चाहते हैं आई ए। तो हमारा ये कितना निकाले थे फ्रेंड्स, याद कीजिए, ये हम निकाले थे 35 वोल्ट, और रेजिस्टेंस हम कितना निकाले थे 3.2 किलो ओम। तो बस इस डाटा को सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, करंट का मान आ जाएगा। तो हम लिख सकते हैं, डायरेक्ट लिखते हैं कि आई ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, आई ए इक्वल टू हो जाएगा वी एस, या वी एस मतलब नहीं लिखते हैं तो हम लिखते हैं V T by R T. तो वी टी आप कितना निकाले हो याद करो 35, और आर टी हम निकाले हैं कितना 3.2 किलो ओम। बस इस डाटा को आप सॉल्व करो तो आई ए बराबर क्या आ जाएगा 35, यहाँ से डेसिमल उड़ा दो 0, और यहाँ 32 into ten to power three ampere. अब इस डाटा को थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो आई ए बराबर और काटोगे तो यहाँ पर 350 और 32 गुना में तीन जीरो, एक जीरो एक जीरो ख़त्म, इससे काट देंगे यहाँ अगर, चलो काटते नहीं है फ्रेंड्स, काटने से क्या होगा थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा, तो हम काटते नहीं हैं, ठीक है, क्योंकि आंसर हमारा मिली एम्पियर में ही खोज रहा है, तो हम काटने से हमको कोई फ़ायदा नहीं है, तो हम काटते नहीं, अभी रहने देते हैं वैल्यू ऐसे ही। तो इससे 32 से इसको भलो काट दो, तो काटोगे 32 से दो बार में कटेगा तो एक इतना होगा फ्रेंड्स, और नीचे 16 गुना टेन टू पावर थ्री, और करोगे डिवाइड, डिवाइड तो आई ए इक्वल टू इससे इतना को काटोगे तो आ जाएगा ten point nine four by ten to power three ampere. तो आई ए इक्वल टू आ जाएगा, जब इस टेन टू पावर थ्री को ऊपर भेजोगे तो मिली में कन्वर्ट हो जाएगा फ्रेंड्स, तो इतना मिली एम्पियर। तो यही आ गया। जब हमारा क्या है, जब हम 2.2 किलो ओम रेजिस्टेंस को शॉर्ट नहीं किए तो एमीटर, जो एमीटर में करंट फ्लो हो रहा है, एमीटर में जो करंट फ्लो हो रहा है उसका वैल्यू कितना आया 10.94 मिली एम्पियर। तो फ्रेंड्स आप लोग को समझ में आया होगा वीडियो, तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करिए और एक कमेंट करिए और एक लाइक फ्रेंड जरूर करिए।